तो ऐसे किसान भाई जो इस समय लगा चुके हैं उनकी गाजर 40 से 45 दिन की करीब हो चुकी है तो उसमें उनको एक वी दो तिन बातों का विश्रेश ध्यान डखना है कि अगर उन्हों में बवाई करते समय बीज थोड़ा ज्यादा डाल दिया है और घनी हो गई है तो उसमें तो इसमें क्या करना है कि किसान भाईयों को जहां पर घना दिखता है तो हां से जो पतली जड़वाली गाजरे हैं उनको निकालते जाएंगे और जिससे की लाइनों के बीच में जो पौधे हैं एक गाजर से दूसरे गाजर उसके बीच में 4-5 cm कम से कम दूरी रहे और इस इस वाजर को आप खेत में अच्छे से मिला करके और गुडाई करके और मटी चाहा देंगे तो इस मटी च रहाने से क्या होजा कि सारे जो पोसकतत्त हैं आपके फसर को मिल जाएंगे और जो इसके साथ साथ जो खरपतवार हैं उसका भी नियंतरन हो जाता है क्योंकि मिटी संतान में एक नेंटिस करके परजाती है इसके अलावा हमारी एक संकर परजाती है इसको नेंजोती काते हैं इन दो का भीज आप रात कर सकते हैं और इनको आप खेत में लगा सकते हैं किसान भाईयों आपने अपने खेत में टमाटर की रोपाई कर ली होगी और आपकी फसल करीब 40-45 दिन की हो चुकी होगी इसमें आपको विशेशकर धहान रखना है कि इसमें early blight जो आती है जिसमें पत्ते में आप देखेंगे के काला धबा आएगा और उसको धूप की तरफ करके देखेंगे तो उसमें छल्ले जैसे उसको concentric ring बोलते हैं ऐसे छल्ले बने हुए आ जान भाई उसमें विशेशकर से आपका लेट ब्लाइट बोलते हैं जिसको इसको आप म्रिद रोमिल आश्टा भी कहते हैं तो इस बिमारी का विशेशकर से पहचान आप करेंगे इसमें पत्ते में काला धबा दिखा जाएगा और वहर का चिपचिपा रहेगा और दबा ब देखते रहिएगा उसके अमसार जगर लगता है कि पाले की घुश्रा की जाती है संभावना होती है तो आप अपने खेत में हर किसी चाई बनाए रखें और खेत को सुखने नदे